Hello everyone, welcome again in this online platform of Engineers Classes for you. Dear, जैसा कि आपको स्क्रीन पे भी विजिबल होगा, strength of material दो हज़ार उन्नीस, मतलब दो हज़ार उन्नीस। तो ये जो है वो बहुत सारे स्टूडेंट हमको मैसेज भी कर रहे थे, बहुत सारे स्टूडेंट का क्वेरी था कि सर आप दो हज़ार उन्नीस का या फिर प्रीवियस ईयर जो भी है क्वेश्चन उसको थोड़ा करवा दीजिए सर कि किस तरह से चीज़ें हम लोग हैंडल करेंगे। तो आज स्टार्ट कर रहे हैं strength of material से, और Objective भी आपको बताएंगे, लेकिन Objective में हम उस तरीके से नहीं बताएंगे ठीक है इसका ऑप्शन ए हो जाएगा, ये नहीं, बल्कि अगला ऑप्शन किस क्वेश्चन का हो सकता है, क्योंकि ऐसा तो नहीं है ना कि एग्जैक्ट यही क्वेश्चन आप लोग से पूछा जाएगा। तो हो सकता है जैसे ये क्वेश्चन आपको नज़र आ रहा है तो इसका ऑप्शन मान लीजिए ए है या फिर बी है या कोई भी ऑप्शन होगा, तो हो सकता है कि इसका ए है तो और भी जो तीन ऑप्शन बच गया वो ऑप्शन भी किसी और क्वेश्चन का हो सकता है। तो सारे चीज़ों को हम थोड़ा डिटेल में लेकर के चलेंगे, क्योंकि ऑप्शन तो आपको बताएंगे लेकिन डिटेल में लेकर के चलेंगे। तो वीडियो को आप जरूर कंटिन्यू देखेंगे, हंड्रेड परसेंट आपको strength of material में काफ़ी बेनिफिट होने वाला है। जो सेमेस्टर एग्जाम अभी थर्ड का है ना, jut का जो होगा उसमें काफ़ी बेनिफिट होने वाला है। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। और भी एक चीज़ आपको हम बता दें कि यदि आपका मतलब बढ़िया रिस्पॉन्स रहेगा तो उस कंडीशन में जो है वो और भी सब्जेक्ट का, जैसे कि इंजीनियरिंग मैकेनिक्स का भी आपका जो झारखंड यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी का है प्रीवियस ईयर, या फिर हो गया मैथमेटिक्स का, उसको भी हम पूरा क्वेश्चन करेंगे, जितना भी क्वेश्चन होगा। जैसे strength of material में जितना न्यूमेरिकल होगा, अभी Objective से स्टार्ट किए न्यूमेरिकल भी करेंगे, तो सारे क्वेश्चंस को जरूर करेंगे। तो आप लोग अपना थोड़ा रिस्पॉन्स, आप लोग का रिस्पॉन्स के अकॉर्डिंग ही ये चीज़ हो पाएगा। तो पॉसिबल हो, आपको अच्छा लगे तो ज़रूर आप थोड़ा शेयर कर दीजिएगा अपने कॉलेज ग्रुप में इधर उधर, ताकि और भी बच्चों को फ़ायदा हो सके और साथ ही साथ हमको पता चले कि हाँ स्टूडेंट कितने ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं। तो चलिए बिना देर किए अब स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे फर्स्ट क्वेश्चन जो है ये दो हज़ार उन्नीस का है, जो कि आपके पास क्वेश्चन बैंक होगा तो उसमें भी होगा। देखिए बहुत बार ना क्वेश्चन बैंक में जो है कुछ कुछ क्वेश्चन जो है उसका आंसर गलत दिया हुआ है, न्यूमेरिकल का भी आंसर ये सब गलत है। तो यहाँ पे सारे चीज़ें आप करेक्ट कर लेंगे, हम जो बताएंगे बिल्कुल भी हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक बताएंगे और आप हंड्रेड परसेंट भरोसा करके चीज़ों को इसी को आप करेक्ट मानेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है कि the ratio of lateral strain to the linear strain, लिखा हुआ है the ratio of lateral strain to the linear strain is called, यानी lateral strain divided by linear strain का रेशियो क्या होगा, है ना। तो आप ना आप पढ़ाई किए होंगे, है ना, som का पढ़ाई किए होंगे या फिर मेरा पैड वाला कोर्स खरीदे होंगे, तो उसमें जो है आपको देखने को मिला होगा पूरा कंप्लीट चीज़ें हम अपलोड किए हुए थे, कंप्लीट पूरा सिलेबस कवर अप किया हुआ था। तो उसमें एक पॉइजन्स रेशियो नाम से आया था, क्योंकि बहुत सारे इलास्टिक कॉन्स्टेंट्स आपको फर्स्ट यूनिट में ही पढ़ने थे, जिसमें आपका अंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी हो गया है ना, अंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी, जिसमें आपका मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी हो गया, जिसमें आपका बल्क मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी था, और एक पॉइजन्स रेशियो था। ये सब इलास्टिक कॉन्स्टेंट्स है, चारों जो है इलास्टिक कॉन्स्टेंट है। तो जिसमें आपको पॉइजन्स रेशियो को म्यू से डिनोट किया जाता है, ये बतलाया गया है। और साथ ही साथ जो है वो वन अपॉन एम भी जो है वो इसका नोटेशन होता है। तो म्यू बराबर one upon M is equal to minus of minus of आपको क्या बतलाया गया है कि lateral strain by lateral strain by linear strain, lateral strain by linear strain. Dear देखिए क्या हो सकता है ना कि आगे कभी ऐसा भी हो सकता है कि लीनियर स्ट्रेन को जो है ना लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन भी बोला जाता है, लॉन्गिट्यूडनल लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन भी बोला जाता है। तो क्या पता आगे कभी क्वेश्चन में इसी में चेंज करें, लीनियर के जगह लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन लिख दें, तो ऐसा हो सकता है। एक साइन यहाँ माइनस लगा हुआ, माइनस का रीजन यहाँ पे ये होता है कि लीनियर स्ट्रेन यदि आपका पॉजिटिव होगा तो लेटरल नेगेटिव होगा, या फिर इसका वाइस वर्सा, लेटरल यदि पॉजिटिव होगा तो लीनियर नेगेटिव होगा। कहने का मतलब दोनों टाइप का स्ट्रेन कभी भी सेम साइन का नहीं होता है। और लीनियर स्ट्रेन एक ऐसा स्ट्रेन है जिस डायरेक्शन में आप लोड लगाएंगे उस डायरेक्शन में जो स्ट्रेन प्रोड्यूस होगा बॉडी में, उस स्ट्रेन को हम लोग लॉन्गिट्यूडनल या फिर लीनियर स्ट्रेन या फिर एक्सियल स्ट्रेन भी बोलते हैं। और उसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जो स्ट्रेन प्रोड्यूस होगा उसको हम लोग लेटरल स्ट्रेन बोलते हैं। तो इसीलिए एक आपका पॉजिटिव तो दूसरा नेगेटिव होता है। तो पूरे वैल्यू को पॉजिटिव बनाने के लिए यहाँ पे नेगेटिव साइन दिया जाता है, या फिर इसके बाहर में आप मोड भी लगा सकते हैं। इसी चीज़ को आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं, मोड करके आप लिख दें, ऊपर में लिख दें लेटरल स्ट्रेन और नीचे में क्या लिख दें, लीनियर स्ट्रेन लिख दें। तो ये भी मोड मतलब उसको पॉजिटिव बना देगा वैल्यू को। तो यहाँ पे देखिए यही क्वेश्चन पूछा हुआ था कि lateral strain to the linear strain क्या होगा, तो ऑब्वियस है आप इसमें ऑप्शन नंबर डी को टिक करेंगे, ऑप्शन नंबर डी को टिक करेंगे। लेकिन और भी ऑप्शन है जैसे मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी, तो मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी का नोटेशन होता है जी या फिर सी होता है, या फिर किसी किसी बुक में जो है वो एन भी ले लेता है इसका नोटेशन। सबसे फेमस नोटेशन जी और सी है। तो मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी क्या होता है, ये भी एक इलास्टिक कांस्टेंट है डियर। और मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी जो होता है आप पढ़े होंगे shear strain by shear stress, sorry shear stress by shear strain, shear stress by shear स्ट्रेन, है ना। अब शियर स्ट्रेस को टॉ से दिखाते हैं और शियर स्ट्रेन का क्या नोटेशन होता था, फाई, यानी tau upon phi is your modulus of rigidity, जिसका एक और नाम है मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी का शियर मॉडुलस, शियर मॉडुलस। तो कभी यदि ऐसा लिख करके आ जाए डियर शियर मॉडुलस, या फिर इसी का एक और नाम है मॉडुलस ऑफ स्टीफनेस, क्योंकि रिजिडिटी और स्टीफनेस एक ही चीज है, modulus of stiffness, modulus of stiffness, क्योंकि आप याद रखेंगे स्टीफनेस जो है ना, हम प्रॉपर्टीज में पढ़ाए भी हैं, स्टीफनेस ही जो है वो रिजिडिटी को ही कहते हैं, ठीक है। तो ये जी हो गया। मान लीजिए कभी आपसे एक क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है, क्योंकि रिपीट नहीं होगा तो ये पूछ देगा कि मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी क्या होता है, तो याद रखेंगे it is the ratio of shear stress to the shear strain. अब देखिए बल्क मॉडुलस क्या होता है, आपसे क्या पता कभी क्वेश्चन में बल्क मॉडुलस आ जाए, तो बल्क मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी है ना, जिसको के, के से डिनोट किया जाता है। तो बल्क मॉडुलस क्या होता है, direct stress to the volumetric strain, it is the ratio of direct stress to the direct stress by क्या, वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन। तो क्या पता कभी ये भी आ जाए। डायरेक्ट स्ट्रेस को आप सिग्मा से डिनोट कर सकते हैं, वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन को आप इप्सिलॉन भी से, या फिर आप ऐसे भी लिख सकते हैं sigma upon del V upon V, क्योंकि volumetric strain is nothing but it is the change in volume to the original volume, है ना, change in volume to the original volume. अब ये हो गया, तो ये भी कभी पूछा जाए तो ये हो जाएगा। अब एक और ऑप्शन यहाँ पे, अच्छा नहीं, हाँ मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी भी एक था। तो मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी क्या होता है, तो मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी भी एक इलास्टिक कांस्टेंट है डियर, और इसका जो वैल्यू होता है वो आपका होता है लीनियर स्ट्रेस बाई क्या, linear strain, linear stress by क्या, लीनियर स्ट्रेन, यानी सिग्मा बाई इप्सिलॉन। अब देखिए एक चीज याद रखिएगा, यदि एक्स एक्सिस का स्ट्रेस होगा तो एक्स एक्सिस का स्ट्रेन भी होगा अंश मॉडुलस में, वाई एक्सिस का यदि स्ट्रेस होगा तो वाई एक्सिस का स्ट्रेन भी होगा, यदि जेड एक्सिस का स्ट्रेस होगा तो जेड एक्सिस का स्ट्रेन भी होगा। मतलब कभी भी ऐसा नहीं होगा correct, E is not equal to यदि sigma x by epsilon आप वाई लिखें, ये करेक्ट नहीं है, क्योंकि यहाँ पे वाई डायरेक्शन का स्ट्रेन हो गया और एक्स डायरेक्शन का स्ट्रेस हो गया, तो ऐसे नहीं, linear stress by linear strain तो होता है, लेकिन डायरेक्शन सेम होना चाहिए। तो ये अंश मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी का फॉर्मूला है जो कि हुक्स लॉ से आया है, जो कि कहाँ से आया है, हुक्स लॉ। तो कभी मान लीजिए हुक्स लॉ भी पूछ दे, देखिए कई सारा यहाँ से क्वेश्चन एक हम बनाए हैं, जो समझदार होंगे समझ रहे होंगे बात को, क्वेश्चन एक ही बनाए, हम डायरेक्ट टिक कर सकते थे डी ऑप्शन, लेकिन नहीं किए हैं यहाँ पे, हम सभी ऑप्शन को बता रहे हैं क्योंकि रिपीट नहीं होगा तो क्या पता यहाँ से, यानी देखिए तीन चार तरह का ऑब्जेक्टिव आ सकता है।
कभी आ जाए कि हुक्स लॉ क्या होता है, और चांसेस एक जरूर यहाँ से आएगा तो काफ़ी बेनिफिशियल होगा। बिल्कुल भी स्किप किए बिना पूरा लेक्चर को देखें। लेक्चर बड़ा होगा, आठ ही क्वेश्चन सॉल्व करेंगे यहाँ पे, क्योंकि आठ ऑब्जेक्टिव पूछा जाता है। लेकिन ये आपको बहुत आठ क्वेश्चन मतलब आठ मिनट भी नहीं लगता है ना, आठ सेकेंड में चीज़ें हो जाता है, ए बी सी डी कर देते तो। लेकिन वो काम नहीं कर रहे हैं, आपके बेनिफिट के लिए हम ऐसे कोशिश कर रहे हैं कि आठ से जो है वो पचास क्वेश्चन सौ क्वेश्चन यहाँ पे हो जाए हैंडल। आठ डिस्कस करेंगे लेकिन सौ क्वेश्चन आपका हैंडल होगा एग्जाम में। तो इस बात को समझें। हुक्स लॉ, हुक्स लॉ तो हुक्स लॉ ही आपका बोलता था स्ट्रेस क्या, linear linear stress directly proportional to linear stress directly proportional to क्या, लीनियर स्ट्रेन। और यहीं से आपका अंग्स मॉडुलस का वैल्यू आया है, क्योंकि जैसे आप स्ट्रेस बाय स्ट्रेन करेंगे तो यहाँ पे कांस्टेंट आएगा, और यहीं से फिर आपका मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी भी आया डियर, यही हुक्स लॉ से ही आया वो कहानी भी, मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी भी या फिर आपका अंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी। तो कांस्टेंट के जगह पे यदि ई होगा तो अंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी कहलाएगा, और फिर स्ट्रेस और स्ट्रेन के जगह पे जो है वो सीयर और सीयर टाइप वाला होगा तो वहाँ मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी वाला आ जाता है। खैर, तो हुक्स लॉ कभी पूछ दे तो हुक्स लॉ क्या है, linear stress directly proportional to linear strain, या फिर shear stress directly proportional to shear strain. यदि सीयर रहेगा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल शियर स्ट्रेन भी होगा, लीनियर स्ट्रेस होगा तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल लीनियर स्ट्रेन होगा। तो यानी कि सिग्मा बाय ई, मतलब ई क्या, epsilon is equal to constant. ठीक है, तो कुछ भी आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में, तो हुक्स लॉ वगैरह तो काफ़ी है यहाँ पे। तो इसका ऑप्शन क्या है, वो ऑप्शन नंबर डी हुआ। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ चलते हैं। The bulk modulus of a body is equal to, देखिए क्वेश्चन आ गया, bulk modulus of a body is equal to, bulk modulus of a body is equal to, यहाँ पे आया है बल्क मॉडुलस। अभी दिखाए कि बल्क मॉडुलस को कैसे डिनोट करते हैं। और याद रखिएगा ये जो क्वेश्चन बनेगा आपको जो है वो याद होगा, पढ़े होंगे आप कि रिलेशन आप पढ़े हैं, रिलेशन ई ई का रिलेशन है ना। अच्छा एक चीज़ हम बता दें ऊपर वाला क्वेश्चन में ही कि जैसे आपका ई का कभी यूनिट पूछ दिया जाए क्वेश्चन में, एक ऐसा हो ई का यूनिट हो, या फिर आपका जी का यूनिट हो, या फिर आपका बाबू के का यूनिट हो, तो सभी का जो यूनिट होगा यूनिट होगा वो सेम होगा। और सेम क्या होगा, पास्कल। पास्कल भी हो सकता है, मेगा पास्कल भी, गीगा पास्कल भी हो सकता है, है कि नहीं है। पास्कल का मतलब होता है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। तो ये सभी का, क्योंकि सभी इलास्टिक कांस्टेंट ही है।
पॉइजन्स रेशियो जो होता है, कभी पूछ दे पॉइजन्स रेशियो का क्या यूनिट होगा, तो याद रखेंगे सभी बच्चे कि पॉइजन्स रेशियो जो है वो कैसा है, यूनिटलेस है। पॉइजन्स रेशियो यूनिटलेस है क्योंकि ऊपर भी स्ट्रेन नीचे भी स्ट्रेन कटेगा, यूनिटलेस है। खैर इस पे आइए, तो देखिए ये क्वेश्चन में है the bulk modulus of ये body is equal to bulk modulus. तो तीन तरह का रिलेशन आपको याद होगा कि एक ई बराबर जो होता है, ई बराबर वो क्या होता है, तो एक होता है two G one plus mu, ठीक है। एक रिलेशन आपको याद होगा ई बराबर जो होता है वो होता है three K one minus two mu, और एक रिलेशन होता है ई is equal to वो होता है nine K G upon three K plus G. अब देखिए ये जो रिलेशन है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पक्का कोई क्वेश्चन देखने को मिलेगा क्योंकि रिपीट तो नहीं होगा, यहाँ से ई का रिलेशन पूछ देगा कि कौन रिलेशन करेक्ट है ऐसा करके। तो देखिएगा प्लस माइनस का साइन यहाँ से आप बढ़िया से देखें, सही से समझे कहाँ प्लस है कहाँ माइनस है, इसको एक बार लर्न जरूर करें। पहला वाला रिलेशन जो है वो क्या है, अंश मॉडुलस, ई का मतलब अंश मॉडुलस, जी मतलब मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी, म्यू मतलब पॉइजन्स रेशियो। एक चीज़ अभी जस्ट बताए कि म्यू वन अपॉन एम से भी डिनोट किया जाता है। ये क्वेश्चन में जो है डियर वो आपका एम के फॉर्म में दिया हुआ है, यानी म्यू के फॉर्म में नहीं एम के फॉर्म में है। तो जरा देखें कि कैसे ये क्वेश्चन पहले हैंडल होगा। तो यही सेम क्वेश्चन नहीं, कभी और भी आ सकता है, कभी ऐसा आ सकता है the bulk modulus के जगह पे the the modulus of rigidity of ये बॉडी is equal to, कभी ऐसा आ सकता है, है ना। कभी ये रिलेशन ही डायरेक्ट देखने को मिल सकता है। तो ऑब्वियस है बल्क मॉडुलस लिखा तो सेकेंड वाला रिलेशन से बातें होगा, ई बराबर three K one minus two mu से। तो यहाँ से के निकालिए, तो आप कहेंगे सर इस इक्वेशन से जब हम के निकालेंगे तो के बराबर हमारा कितना होगा, तो आप कहेंगे three D sorry E divided by E divided by three one minus two mu होगा। लेकिन ऐसा तो ऑप्शन है नहीं, म्यू वन अपॉन एम के फॉर्म में है। तो जरा देखिए कैसे करेंगे, ई रहेगा, थ्री भी रहेगा, वन माइनस टू म्यू, तो टू डिवाइडेड बाई एम लिख सकते हैं ना, क्योंकि म्यू क्या है वन अपॉन एम है। इसको कैसे करेंगे, तो देखिए इसका एल सी एम वगैरह लेंगे, हम बहुत क्लियर तरीके से बता रहे हैं। तो कितना होगा, एम माइनस टू होगा और डिवाइडेड बाई कितना होगा एम। फिर इसको और भी सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा के बराबर, तो के बराबर आएगा, ये एम कहाँ चला जाएगा, तो एम ऊपर चला जाएगा, तो एम इंटू ई हो जाएगा, डिवाइडेड बाई कितना होगा थ्री एम माइनस टू, यानी कि ये वाला ऑप्शन जहां दिखेगा वही करेक्ट है। तो जरा देखिए M E three M minus two पहला वाला ऑप्शन में ही है, तो फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन है, फर्स्ट, बाकी और नहीं है। देखिए लेकिन थोड़ा थोड़ा वेरिएशन किया, किसी में प्लस किसी माइनस, कितना कंफ्यूजन है। तो ये रिलेशन से आप तुरंत में ये चीज़ कर सकते थे, क्योंकि कितना सारा आप याद रखेंगे। कभी कभार मान लीजिए पूछ दिया आपको, ये वाला रिलेशन से भी पूछ सकता है कि मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी क्या होगा और ऑप्शन दे दे। तो देखिए जी बराबर कितना हो सकता था, तो जी बराबर हो सकता है आपका ई अपॉन ई अपॉन कितना, तो two G वन प्लस म्यू हो सकता है, या फिर इसी को और भी करेंगे तो क्या लिखेंगे, ई डिवाइडेड बाय एम के फॉर्म में, तो टू जी लिखेंगे और वन प्लस क्या लिखेंगे, वन अपॉन एम, म्यू के जगह वन अपॉन एम लिखेंगे। फिर आगे क्या करेंगे, तो एम ऊपर चला जाएगा वैसे ही, एम ई क्योंकि एल सी एम वगैरह लेंगे, एक स्टेप स्किप कर रहे हैं, और क्या होगा टू जी होगा, और अंदर में क्या होगा एम प्लस वन होगा या वन प्लस एम होगा। तो अब मुद्दा को समझेंगे, ये भी आ सकता है। तो जी बराबर कितना, M E two G one M ऐसा करके, ओ sorry sorry two G, ओ सॉरी यहाँ पे जी नहीं, जी तो हट गया ना, इस जगह पे जी नहीं होगा, मतलब कितना ऊपर भी लिख दिए हैं सर, इसको समझेंगे। जी बराबर कितना, तो जी यहाँ निकालना था ना, तो ये अपॉन टू होता, वो जी लिखा दिया था तो टू, तो ये ऑप्शन होता M E upon two M plus one, समझ रहे हैं ना, तो ये ऑप्शन होता। तो ये ऑप्शन देखिए, एक ऑप्शन ना ऐसा भी लिखा हुआ है, एक ऑप्शन ऐसा भी लिखा हुआ है, लेकिन वो किसी और का, जैसे डी नंबर, डी नंबर को देखिए M E upon two M plus, अच्छा नहीं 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 एक भी ऑप्शन नहीं है ऐसा, एक भी नहीं है। तो खैर जी का कभी आ जाए तो आप इस तरीके से लिखेंगे G equal to M E divided by two M plus one या वन प्लस एम। तो यहाँ पे के वाला पूछा था तो उसको हम कर दिए। ये तीनों रिलेशन याद रखें, कभी आपको डायरेक्ट ये रिलेशन यानी म्यू के फॉर्म में भी देखने को मिल सकता है। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो आपका है ये क्वेश्चन है थर्ड नंबर Objective का, लिखा हुआ when a body subjected to a direct. अब ये जो है ना, ये principal plane and principal stress chapter का है, एक चैप्टर था principal plane unit number third, ये क्वेश्चन यूनिट नंबर थर्ड का है, प्रिंसिपल प्लेन एंड प्रिंसिपल। अभी तक जो देखे ना वो यूनिट फर्स्ट का ही था दोनों क्वेश्चन। तो when a body is subjected to direct stress, कैसा स्ट्रेस, तो direct stress sigma in one plane. देखिए यहाँ लिखा है वन प्लेन, मतलब क्वेश्चन ऐसा कुछ बोला कि वन प्लेन में जो है, वन प्लेन में वो आपका क्या लग रहा है, एक डायरेक्ट स्ट्रेस लग रहा है वन प्लेन में ही। आप ये चैप्टर पढ़े होंगे तो टू प्लेन में भी लगता है, नहीं टू डी में भी एक तरफ सिग्मा एक सिग्मा वाई भी लगता है, है ना। यहाँ पे पूछा one plane the normal stress, देखिए क्या बोला, the normal stress on a body on a oblique section. देखिए ऑब्लिक, क्योंकि इसमें ना ऑब्लिक सेक्शन पे ही बात करते हैं, ऑब्लिक का मतलब होता है inclined, inclined oblique section of a body inclined at an angle, मान लीजिए एंगल को हम थीटा मान लेंगे, टू नॉर्मल, किसके साथ इंक्लाइंड है, तो नॉर्मल के साथ, तो कितना होगा ये पूछा है। तो नॉर्मल के साथ बोला गया कि नॉर्मल के साथ जो है वो एंगल जो बना रहा है वो थीटा बना रहा है लगभग, तो इस पे जो है वो कितना वैल्यू होगा नॉर्मल का, तो याद होगा आपको थोड़ा कि इसको हम लोग सिग्मा एन बोलते हैं, और इस डायरेक्शन में जो होता है उसको क्या, सिग्मा टी, सिग्मा टी को टेंजेंशियल स्ट्रेस, टेंजेंशियल स्ट्रेस। और टेंजेंशियल स्ट्रेस ही क्या कहलाता है, शियर स्ट्रेस। और सिग्मा एन क्या है, सिग्मा एन कहलाता है नॉर्मल स्ट्रेस। सिग्मा एन जो है वो क्या है, नॉर्मल स्ट्रेस है। तो ये आपका है। तो इसी प्लेन को, क्योंकि ये एक एंगल पे है, इसी प्लेन को बोला जाता है ऑब्लिक प्लेन, ऑब्लिक प्लेन या सेक्शन, या फिर इसी को इंक्लाइन बोला जाता है, इंक्लाइन प्लेन। तो इस प्लेन पे हमको नॉर्मल का वैल्यू पूछा है, टेंजेंशियल का नहीं पूछा है। पूछ सकता है किसी क्वेश्चन में इसी को चेंज कर दे, टेंजेंशियल पूछ दे, है कि नहीं है। तो अलग अलग केस होता है। तो हम आपको थोड़ा सा बता दें, यहाँ पे बहुत कुछ यहाँ पे रिवाइज करा दें, वो चैप्टर भी रिवाइज हो जाएगा। तो देखिए क्या होता है, एक एक प्लेन में लगा हुआ है ना, एक प्लेन में यदि आपका, हम यहाँ पे कोई डेरिवेशन तो नहीं करेंगे, लेकिन हम यहाँ पे कुछ बातें करेंगे। जैसे देखिए कभी आपसे पूछ दिया जाए कि, तो हम देखिए बहुत ही क्लियर तरीके से बता रहे हैं, दो डायरेक्शन में, मान लीजिए इस डायरेक्शन में सिग्मा एक्स है और वाई डायरेक्शन में कितना है, सिग्मा वाई है। सारा क्वेश्चन बन जाएगा उस तरह। और एक यहाँ पे ऑब्लिक प्लेन है और एंगल कितना यहाँ पे थीटा, यही तो है, ऐसा ही क्वेश्चन। अब यहाँ पे एक चीज़ और भी हम आपको बता दें कि एक मान लीजिए चलिए कि टॉ भी है, टॉ मतलब होता है शियर स्ट्रेस। तो इस तरह का केस आप देखे होंगे, टॉ जो है वो शियर स्ट्रेस है, यानी कि यहाँ पे तीनों सारा चीज़ है। जब सभी कुछ रहेगा और इस तरीके से रहेगा तो, और आपका सिग्मा एक्स जो यहाँ पे दिख रहा है वो भी टेंसाइल है, और सिग्मा वाई भी दिख रहा है वो भी कैसा है, टेंसाइल नेचर का है। और थीटा किसके साथ है, तो थीटा आप देख पा रहे हैं कि क्रॉस सेक्शन के साथ है थीटा। तो ऐसा केस में यदि आपसे पूछा जाएगा नॉर्मल कितना होगा, डायरेक्ट वाले फॉर्मूला याद रखें, नॉर्मल बराबर जो होता है वो होता है sigma x plus sigma y by two plus sigma x minus sigma y by two, और यहाँ पे होता है कॉस टू थीटा, और फिर प्लस लिखेंगे टॉ साइन टू थीटा। और एक और टेंजेंशियल का फॉर्मूला होता है, दो काफ़ी फेमस है, और वो होगा sigma x minus sigma y by two, और होगा साइन टू थीटा, और माइनस होगा टॉ कॉस टू थीटा। तो ये टेंजेंशियल हो गया एक आपका नॉर्मल किस पे, तो ऑब्वियस है ऑब्लिक प्लेन पे। इस बात को भूलना नहीं है कि ऑब्लिक प्लेन पे ही है, नॉर्मल वगैरह जो निकाल रहे हैं ना ऑब्लिक प्लेन पे, एक ऑब्लिक प्लेन के अलोंग है। तो इसी का वैल्यू अब नॉर्मल और ये दोनों टेंजेंशियल एक दूसरे के नाइन्टी डिग्री होता है।
तो ये इसके अलावा भी बहुत सारे फार्मूला होते हैं, लेकिन हम उतना तक अभी नहीं जा रहे हैं, आप ऑलरेडी पढ़े हुए ही हैं। ये काफ़ी फेमस होगा और ज़्यादातर न्यूमेरिकल में ये पूछा जाएगा। अब देखिए क्या होगा, मान के चलिए इफ़, अब समझिए अब उस क्वेश्चन को कैसे करेंगे, if sigma Y and जो है वो टॉ दोनों जीरो हो जाए तो इस कंडीशन में क्या हो जाएगा, नॉर्मल का वैल्यू आप कहेंगे नॉर्मल बराबर जो हो जाएगा सर वो सिग्मा बाई टू हो जाएगा और प्लस जो हो जाएगा सिग्मा एक्स बाई टू और फिर क्या हो जाएगा सिग्मा एक्स बाई टू और कॉस टू थीटा हो जाएगा, उधर वाला तो जीरो हो जाएगा, ठीक है कि नहीं। अब इसी को अब टेंजेंशियल बराबर पूछा जाएगा तो कितना होगा, तो आप कहेंगे सर फिर से सिग्मा एक्स बाई टू हो जाएगा और साइन टू थीटा हो जाएगा, होगा या नहीं। तो इसका मतलब ये वाला कौन सा केस हो गया, ये केस ऐसा हो गया ना वन प्लेन वाला, जो क्वेश्चन पूछा गया है कि एक ही एक्सिस में लगा हुआ हो, एक ही एक्सिस में लगा हुआ हो और फिर एक एंगल थीटा पे आपको पूछा गया है नॉर्मल स्ट्रेस और शियर स्ट्रेस वगैरह, मतलब टेंजेंशियल स्ट्रेस कितना होगा, तो नॉर्मल ही पूछा गया था, यानी कि ये कि इस पे नॉर्मल कितना होगा और इस डायरेक्शन में होता है क्या है टेंजेंशियल, अभी बनाए भी थे। तो ये तो यहाँ से आप देख पा रहे हैं, तो आप कहेंगे सर यानी कि ये केस नंबर if, तो ये बन गया केस नंबर यही वाला, यानी जो क्वेश्चन पूछा गया था। तो देखिए इसी में क्या है ना कि ये वाला जो फॉर्मूला है इसी को आप अलग तरीके सिग्मा एक्स मान लीजिए, सिग्मा के बराबर एक ही है, सिग्मा एक्स सिग्मा है, तो अभी ऐसे कितना होगा सिग्मा बाई टू प्लस कितना हो जाएगा सिग्मा बाई टू हो जाएगा और कॉस थीटा होगा। अब सोचिए ना सिग्मा बाई टू को आप कॉमन लेंगे तो बाबू क्या बचेगा, तो आप कहेंगे one plus cos two theta होगा। आपको डायरेक्ट फॉर्मूला याद है तो ठीक है, नहीं याद है तो आप ऐसे कर सकते हैं। यानी ये जो फॉर्मूला हम बताए हैं ना ये बड़ा वाला, ये मेन फॉर्मूला, इसी में जो भी केस रहेगा उसको जीरो कर लेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो देखिए यहाँ से क्या होगा, तो one plus cos two theta ना सभी लोग जानते होंगे, one plus cos two theta बराबर जो होता है वो क्या होता है, तो ये होता है टू कॉस स्क्वायर थीटा, तो सिग्मा बाई टू और ये क्या हो गया टू कॉस स्क्वायर थीटा हो गया। तो यहाँ से टू और टू कटेगा तो क्या बचेगा, तो आप कहेंगे सिग्मा कॉस स्क्वायर थीटा। तो जरा देखिए सिग्मा कॉस स्क्वायर थीटा आया है कि नहीं एक में, सिग्मा कॉस स्क्वायर थीटा है कि नहीं एक ऑप्शन में, आप कहेंगे हाँ सर डी नंबर ऑप्शन में है sigma cos square theta, sigma cos square theta. अब सभी को याद होगा कॉस टू थीटा बराबर जो होता है cos square theta minus sine square theta, या फिर one plus cos two theta बराबर जो होता है वो होता है टू कॉस स्क्वायर थीटा। तो यहाँ से आ गया कि नॉर्मल स्ट्रेस का जो वैल्यू होगा है ना, नॉर्मल स्ट्रेस का जो वैल्यू होगा वो कितना होगा, तो ये होगा sigma cos square theta, option tick लगाएंगे। आप कहेंगे इतना करने के बाद, देखिए आपको हम तरीके से बता रहे हैं। अब मान लीजिए ऐसा होता, अब हम इसी में बता रहे हैं कि टॉ नहीं होता, सिर्फ सिग्मा एक्स और सिग्मा वाई होता, तो ऑब्वियस आप टॉ वाला को गायब करेंगे, यानी टॉ साइन टू थीटा को उधर गायब करेंगे और टेंजेंशियल निकालने में इधर minus tau cos two theta गायब करेंगे, बाकी सब वही रहेगा। तो यहाँ से न्यूमेरिकल भी पूछा जाता है।
तो न्यूमेरिकल भी हैंडल होगा सब। तो इसका ऑप्शन नंबर ये हो गया। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ। पूछा है the moment of inertia. देखिए अब ये जो आ गया ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया यानी यूनिट नंबर फोर से, तो कभी आप ना कह नहीं सकते कि इंपॉर्टेंट क्या होगा, एक्चुअली सभी यूनिट से पूछा जा रहा है क्वेश्चन। अब देख पा रहे हैं सभी यूनिट से होता है एक क्वेश्चन। तो ये यूनिट नंबर फोर का है the moment of inertia. और आपको क्लियर कर दे ये यूनिट का न्यूमेरिकल तभी बनेगा और हंड्रेड परसेंट ये न्यूमेर इस यूनिट का न्यूमेरिकल आएगा। टी सेक्शन पे, एल सेक्शन पे, I section पे, ये सब जरूर आएगा। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया तभी आपसे हो पाएगा ना हैंडल जब मैकेनिक्स का फोर यूनिट आपको आएगा, सेंटर ऑफ ग्रेविटी और सेंट्रॉइड वाला यूनिट यानी सीजी वगैरह निकालने आएगा, तभी जाकर के ये यूनिट का आप I section, T section वगैरह पे आप न्यूमेरिकल सॉल्व कर पाएंगे। जो सॉल्व किए होंगे उनको पता चल रहा होगा, बाकी हम खुद सॉल्व करेंगे पूरा क्वेश्चन ही, क्योंकि सॉल्व करना ही सीरीज में। देखिए क्या पूछा, the moment of inertia of ये सर्कुलर सेक्शन। सबसे पहले देखिए लिख दिया सर्कुलर, क्योंकि अलग अलग सेक्शन के लिए फाइंड होता है। डायमीटर है डी, तो कितना होगा? तो आइए हम आपको बता दें। देखिए जैसे एक सर्कुलर सेक्शन हो गया, ये सर्कुलर, तो सर्कुलर सेक्शन का ये मान लीजिए एक्स एक्स एक्सिस हुआ और ये क्या हुआ वाई वाई एक्सिस, और एक जेड जेड एक्सिस भी होगा जो कहाँ से, मान लीजिए जिस पेपर पे आप लिख रहे हैं उस पेपर के नीचे और ऊपर होगा, यानी एक्स एक्स वाई वाई पे परपेंडिकुलर होगा। जेड जेड जो एक्सिस होगा, समझ रहे हैं ना, जेड जेड एक्सिस वो कैसा होगा, तो perpendicular to the perpendicular to the plane of paper, जिस पे आप लिख रहे हैं उसके परपेंडिकुलर होगा ना। तो आई एक्स एक्स यदि आपसे पूछा जाएगा और आई वाई वाई, या फिर आपको पूछा गया डायमीटरल, समझिएगा जैसे यहाँ पे डायमीटर डायमीटर यानी आई मोमेंट ऑफ इनर्शिया का नोटेशन होता है, तो moment of inertia X X या moment of inertia Y Y. अब यहीं पे इस बॉडी का ना जी है, जी मतलब सी जी यानी सेंटर ऑफ ग्रेविटी, या फिर डायमीटरल एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो इसका जो फॉर्मूला होता है आप लर्न कर लेंगे, पाई बाई सिक्सटी फोर होता है और डायमीटर का पावर फोर होता है, यानी D to the power four होता है। इसको रेडियस के फॉर्म में लिखेंगे तो ऑब्वियस आप रेडियस के फॉर्म में भी कभी ऑप्शन दे सकता है। तो कैसे करेंगे, इजीली कर सकते हैं। डायमीटर मतलब क्या होता है, टू इंटू रेडियस होगा, उसका पावर फोर होगा, ठीक है ना, टू इंटू, तो कितना होगा, तो ऊपर में कितना हो जाएगा सोलह, तो ऑब्वियस है पाई बाई आप कहेंगे चार हो जाएगा सर, और आर का पावर कितना हो जाएगा फोर, क्योंकि ऊपर सोलह हो जाएगा ना, सोलह से ये कटेगा चार बार में, सोलह चौका चौसठ। तो आर के फॉर्म में pi by four R to the power four, D के फॉर्म में pi by sixty four R to the D to the power four, तो याद रखेंगे। तो यहाँ पे यही वाला है, ये ऑप्शन जहाँ पे भी दिख रहा होगा, तो देखिए आपको एक दिख रहा है सी नंबर ऑप्शन में कि pi D to the power four by चौंसठ है, तो ऑब्वियस है डी के फॉर्म में तो होगा। अब मान लीजिए यहाँ पे जेड जेड एक्सिस के अबाउट होता, हम आपको और थोड़ा नॉलेज के लिए बता दें, जेड जेड एक्सिस को बोलते हैं, जे से भी डिनोट करते हैं, और इसी को बोलते हैं पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया। जैसे कि गाड़ी का व्हील वगैरह घूम रहा है, गाड़ी का व्हील पोलर एक्सिस के अबाउट घूम रहा है, आपका फैन घूम रहा है, पोलर एक्सिस के अबाउट घूम रहा है डियर। तो polar moment of inertia J, और जे कहाँ से आता है, परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम से। तो जे का वैल्यू यदि आप निकालेंगे ना, तो परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम बोलता है कि दो एक्सिस के अबाउट जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आपको मालूम है, एक्स एक्स और वाई वाई दोनों को जोड़ दीजिए, है कि नहीं है। हम यहाँ थ्योरम तो नहीं बताएंगे, आप चीज़ों को आप लर्न किए हुए हैं आप ऑलरेडी। तो कितना होगा, पाई बाई चौंसठ होगा, d to the power four होगा, प्लस फिर से क्या होगा, पाई बाई चौंसठ होगा और d to the power four होगा। तो यहाँ से जोड़ेंगे तो ऑब्वियस आप कहेंगे सर पाई बाई बत्तीस होगा, थर्टी टू और डी टू the power क्या होगा, फोर होगा। इसी को आप आर के फॉर्म में भी लिख सकते हैं, तो आर के फॉर्म में कितना होगा, तो ऑब्वियस are के फॉर्म में जो होगा वो आधा होगा, तो पाई बाई कितना होगा टू, और are to the power कितना होगा, फोर होगा। कैसे, तो ऑब्वियस है ना कि आप pi by four r to the power four plus pi by four जोड़ेंगे तो आर के फॉर्म में ये हो गया, और एक क्या हो गया, डी के फॉर्म में हो गया। पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया कभी पूछ दे तो डायरेक्ट आप करेंगे, पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया हम डायरेक्ट आप करेंगे pi by thirty two d to the power four, जो कि एक ऑप्शन यहाँ ऐसा भी था। तो किसके लिए था, पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया का था। अच्छा नहीं, d to the power four वाला नहीं, सॉरी नहीं है, स्क्वायर है, तो यहाँ नहीं था ऐसा ऑप्शन। लेकिन हो सकता है इस साल के क्वेश्चन में पूछ दे पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया इनमें से कौन होगा, रिपीट ना करे क्वेश्चन तो थोड़ा सा उसको वेरी करे क्वेश्चन को, यही यूनिट का हो जाएगा। तो आप याद रखेंगे pi by thirty two d to the power four होता है इसका। तो ये यूनिट से चीज़ें इतना हो गया। अब एक्स एक्स वाई वाई चीज़ें आप जान ही गए। आगे बढ़ते हैं। अब कभी कभार मान लीजिए आपको इसके लिए पूछ दिया, हम थोड़ा और भी बता दें आपको, मान लीजिए रेक्टेंगुलर के लिए पूछ दे, इसको हम बी मान लिए और ये इसको क्या मान लिए डी, तो एक्स एक्स के अबाउट पूछ दे या फिर कभी वाई वाई के अबाउट पूछ दे, सपोज पूछ दे, तो याद रखिएगा आई एक्स एक्स बराबर जो होगा एक्स एक्स के पैरेलल कौन है, तो आप कहेंगे एक्स एक्स के पैरेलल जो है सर वो बी है, तो उसका क्यूब नहीं होगा, यानी बी और बचा कौन डी, तो उसका क्यूब होगा बाई ट्वेल्व। याद रखने का तरीका। आई वाई वाई निकालेंगे तो अब वाई वाई के पैरेलल देखिए कौन है, तो आप कहेंगे डी है, तो डी का क्यूब नहीं होगा, बी है तो बी का क्यूब होगा बाई ट्वेल्व। तो ये सब फॉर्मूला होता है। सी जी के अबाउट है, एक्स एक्स और वाई वाई क्या है, सेंटर सी जी से पास कर रहा है बॉडी का। अब और भी चीज़ें इसमें होता है, तो खैर वो सब तो अलग ही से हो गया, ट्रायंगल वगैरह के लिए सभी के लिए तो आप ऑब्वियस से पढ़े होंगे, आ, बहुत बच्चे पेड कोर्स में पढ़े होंगे सारे चीज़ें को। ऑलरेडी मेरा थर्ड सेमेस्टर से लेकर के पूरा सिक्स सेमेस्टर तक जो है वो ओनली Mechanical Engineering का engineers classes for you app पे पूरा कोर्स वो रन करता है।
अरे तो जो इंटरेस्टेड बच्चे होते हैं वो पढ़ते हैं, ऑब्वियस है कि काफ़ी बेनिफिशियल होगा जो भी बच्चे पढ़े होंगे, ऑब्वियस एकदम नहीं के बराबर दिक्कत उन लोग को हो रहा होगा जो कंटिन्यू चीज़ों को पूरा कवर अप किए होंगे। खैर आगे बढ़ते हैं, अब नेक्स्ट पांचवा नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं Objective का। तो देखिए क्या है, the bending moment at the free end. अब देखिए bending moment at the free end, ये ये जो है ना ये यूनिट नंबर टू का है, अभी तक यूनिट नंबर टू का नहीं आया था, ये यूनिट टू का है। सभी यूनिट से देख रहे हैं, यूनिट फोर तक उधर बढ़े, यूनिट टू बचा हुआ था, यूनिट टू का ही क्वेश्चन है। The bending moment value पूछा है, bending moment at free end, एकदम फ्री एंड पे ऑफ ये cantilever beam carrying point load. थोड़ा सा क्वेश्चन ना करेक्ट नहीं था, हम इसको करेक्ट किए हैं जो क्वेश्चन बैंक में था। कैरिंग पॉइंट लोड, अब पॉइंट लोड कहाँ, तो देखिए कहीं भी एक्चुअली में लगेगा, हम आपको बता दें। तो सबसे पहले तो आप देखिए कैंटिलीवर बीम ऐसा होता है, कैंटिलीवर बीम मतलब एक साइड फिक्स रहेगा, एक साइड क्या रहेगा, फ्री रहेगा। तो ऐसा अब मान के चलिए हम यहाँ पे समझ लिए पॉइंट लोड आपका फ्री एंड पे लग रहा है, तो इस कंडीशन में जो बेंडिंग मोमेंट का वैल्यू होगा कहाँ पे पूछा है, एट फ्री एंड पूछा है बेंडिंग मोमेंट, चीज़ों को समझिएगा, एट फ्री एंड, तो इसको बोलते हैं फ्री एंड एफ ई, और एक इधर वाला एंड को क्या बोलते हैं, फिक्स्ड बोलते हैं, यानी फिक्स्ड एंड बोलते हैं। तो फ्री एंड पे बेंडिंग मोमेंट पूछा है, तो फ्री एंड पे बेंडिंग मोमेंट का वैल्यू कितना होगा, फ्री एंड पे एफ ई पे। तो फ्री एंड बेंडिंग मोमेंट मतलब होता है लोड इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, तो लोड वहीं पे लगा और लोड वहीं पे भी लगा, और ऑब्वियस है कि डिस्टेंस जो है वो जीरो है, तो ऐसे इस कंडीशन में जो है वो क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है। लेकिन आप याद रखेंगे बेंडिंग मोमेंट का वैल्यू जो है वो ऑलवेज फ्री एंड पे जीरो होता है, चाहे लोड कैसा भी लगे। ये बात को याद रखेंगे, bending moment at free end क्या होगा, तो ऑलवेज जीरो, ऑलवेज जीरो। कहने का मतलब कि किसी क्वेश्चन में आपको कंफ्यूजन में डालने के लिए लिख दे कि पूरे में आपका यू डी एल लगा हुआ है, ये क्या है यू डी एल, एक यू डी एल लगा हुआ है, तो फ्री एंड पे बेंडिंग मोमेंट की <coughs> कितना होगा, तो आप इस क्वेश्चन का भी करेंगे फ्री एंड पे जीरो। किसी क्वेश्चन में ऐसा कर दे डियर कि लिख दे कि बीच में पॉइंट लोड लगा है तो फ्री एंड पे बेंडिंग मोमेंट कितना होगा, तो इस क्वेश्चन का भी फ्री एंड पे बेंडिंग मोमेंट कितना होगा, जीरो होगा। ठीक है, यहाँ पे भी आप करेंगे, यानी कि बेंडिंग मोमेंट जो है वो फ्री एंड को मान लीजिए ए मान लीजिए, तो ए पे कितना होगा, जीरो होगा। इस क्वेश्चन का भी बेंडिंग मोमेंट यदि फ्री एंड का बात करेंगे ए पे तो कितना होगा, जीरो होगा, कहीं भी रहेगा। और भी क्वेश्चन हम आपको बता दें, और ये सब काम देगा आपको। ए पॉइंट पे मान के चलिए कि यू डी एल पूरा में लग गया और एक फ्री एंड पे डब्ल्यू अमाउंट का लोड भी लगा है, तब भी बेंडिंग मोमेंट आपको फ्री एंड पे यदि पूछा जाएगा ए पे तब भी कितना होगा, जीरो होगा। शियर फोर्स नहीं, bending moment always free end पे जीरो होगा। अब क्वेश्चन और भी पूछ दिया जाए कि बेंडिंग मोमेंट जो है वो मैक्सिमम कहाँ पे होता है, कैंटिलीवर बीम में मैक्सिमम। तो याद रखिएगा ये जो है फिक्स्ड एंड के पास, ये ऑलवेज फिक्स्ड एंड के पास जो है बेंडिंग मोमेंट ऑलवेज मैक्सिमम होता है। कभी पूछ दे मैक्सिमम कहाँ होगा तो फिक्स्ड एंड, एकदम टिक कर दे, कैसा भी लोड लग रहा हो कोई दिक्कत नहीं, कैसा भी लोड लगेगा फिक्स्ड एंड पे बेंडिंग मोमेंट क्या होगा, मैक्सिमम होगा। फिक्स्ड एंड पे बेंडिंग मोमेंट क्या होगा, मैक्सिमम होगा। कैंटिलीवर बीम का हम बात कर रहे हैं, सिर्फ कैंटिलीवर का, यहाँ पे कैंटिलीवर बीम है, क्लियर है। और भी हम आपको कुछ बातें बता दें, यदि सिंपली सपोर्टेड बीम का कभी आ जाए कि सिंपली सपोर्टेड बीम है और उसमें पूरे बीम में आपका यू डी एल लग गया, और तो ये बताइए कि सपोर्ट के पास मोमेंट कितना होगा, बेंडिंग मोमेंट। तो याद रखेंगे प्यारे आप लोग कि बेंडिंग मोमेंट जो है सपोर्ट के पास या सपोर्ट के अबाउट जो है वो ऑलवेज जीरो होगा यदि सिंपली सपोर्टेड बीम होगा, या ऑलवेज ऑलवेज ए और बी यहाँ पे क्या है, ए एंड बी सपोर्ट है, तो सपोर्ट के अबाउट ऑलवेज जीरो होगा, चाहे लोड कैसा भी लगे। मान लीजिए एक सिंपली सपोर्टेड बीम हो और बीच में आपका डब्ल्यू अमाउंट का लोड लग जाए ए और बी, तो ऑलवेज जो है याद रखेंगे बेंडिंग मोमेंट जो है वो ए पे और बेंडिंग मोमेंट जो है आपका बी पे क्या होगा, जीरो होगा। यानी सिंपली सपोर्टेड बीम में सपोर्ट के पास ऑलवेज जीरो होगा बेंडिंग मोमेंट, सपोर्ट सपोर्ट के अबाउट ऑलवेज जीरो होगा, याद रखेंगे। तो क्वेश्चन कहीं से भी बन सकता है। तो ये इस तरीके से हम थोड़ा और बता दिए, मान लीजिए सिंपली सपोर्टेड लिख दे और सपोर्ट के पास कितना ऐसा ऑप्शन क्वेश्चन दे दे तो जीरो को टिक करेंगे वहाँ भी, यानी यहाँ पे इसका जो होगा वो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, यानी जीरो। फ्री एंड पे बेंडिंग मोमेंट पूछा है ना, bending moment at the free end, और यदि पूछ जाता bending moment at fixed end तो लोड चाहे कैसा भी लगता मैक्सिमम को टिक करते। मुद्दा समझ रहे हैं ना, फिक्स्ड फ्री के जगह फिक्स्ड कर देता और लोड पॉइंट लोड लगता, यू डी एल लगता, यू वी एल लगता, कुछ भी लगता, कहीं भी लगता, तो फिक्स्ड एंड पे हमेशा मैक्सिमम होगा कैंटिलीवर बीम का, हमेशा मैक्सिमम होगा। तो ये पांचवा का जवाब हुआ। सिक्स नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। अब देखिए ये जो क्वेश्चन है ना, ये आपका है फोर फाइव नंबर यूनिट का, ये फाइव नंबर यूनिट का है, प्योर बेंडिंग वाला जो है ना, simple bending and pure bending. तो बेंडिंग इक्वेशन is, तो बेंडिंग इक्वेशन आप प्योर बेंडिंग इक्वेशन का डेरिवेशन भी हम करवाए थे, डेरिवेशन ऐसे आपको एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा पर करवाए थे। तो यहाँ से एक आया था इक्वेशन प्योर बेंडिंग का, जो क्या आया था, तो इस तरीके से, जिसको बोलते हैं प्योर बेंडिंग इक्वेशन या फ्लेक्सर इक्वेशन ऑफ बीम, कभी फ्लेक्सर वर्ड भी लिखते pure bending equation of beam, या फिर इसी को बोलते हैं फ्लेक्सर इक्वेशन, ठीक है, किसका, बीम का। तो ये क्या होता है, तो bending stress divided by Y होता है is equal to जो होता है बेंडिंग मोमेंट, यानी बी मतलब बेंडिंग और यहाँ पे सिग्मा बी मतलब bending, upon moment of inertia is equal to होता है ई अपॉन are.
ठीक है। अब कोई जरूरी नहीं, बहुत सारे बुक में सिग्मा बी बेंडिंग को आप सिग्मा लिख दिया, यानी बेंडिंग स्ट्रेस ही है। एम बी को लिख दिया क्या, एम बी को लिख दिया एम, अलग बात है एम बी को एम मतलब बेंडिंग मोमेंट ही है। सिग्मा बी को सिग्मा लिख दिया तो वो भी क्या है, बेंडिंग स्ट्रेस ही है, क्योंकि वही इक्वेशन है, बेंडिंग इक्वेशन है, तो ऑब्वियस है वो स्ट्रेस बेंडिंग स्ट्रेस ही होगा, वहां दूसरा स्ट्रेस कैसे आएगा। क्लियर ना। तो देखिए ये ऑप्शन जहां पे भी दिखेगा उसको टिक करेंगे। तो ये ऑप्शन आपको देख रहे हैं पहला वाला में दिख रहा है। आप कहेंगे सर पहला वाला में दिख रहा है लेकिन इधर उधर किया हुआ है, क्या दिक्कत है, सब इक्वल है, आप इधर उधर किसी को भी कर सकते हैं। एम अपॉन I दिख रहा है ना, sigma upon Y is equal to E upon R. अब यहाँ पे क्या क्या चीज़ है वो समझ लीजिए। तो देखिए कभी भी याद रहे, जैसे कि कोई हम क्रॉस सेक्शन ले लिए, मान लीजिए ये एक क्रॉस सेक्शन है, कैसा क्रॉस सेक्शन है तो रेक्टेंगुलर है, और इसका एक न्यूट्रल एक्सिस कभी आपसे पूछ देगा, इसी चैप्टर में ये सब पढ़ेंगे, न्यूट्रल एक्सिस क्रॉस सेक्शन पे दिखता है, तो पूछ देगा कि न्यूट्रल एक्सिस के पास जो स्ट्रेस होता है, टेंसाइल स्ट्रेस, कंप्रेसिव या बेंडिंग स्ट्रेस जो भी बोले कितना होगा, तब जीरो को टिक करेंगे। न्यूट्रल एक्सिस नाम से न्यूट्रल, लेकिन न्यूट्रल के ऊपर और नीचे जाएंगे तो वैल्यू आपका बढ़ता चला जाता है। सैगिंग के केस में क्या होता है, तो यदि सैगिंग होगा, यदि सैगिंग होगा तो ऊपर में जो होगा वो आपका मैक्सिमम कंप्रेसिव स्ट्रेस होगा और नीचे में क्या होगा, टेंसाइल स्ट्रेस होगा मैक्सिमम। और न्यूट्रल एक्सिस पे क्या होगा, सब चीज़ जीरो होगा। यानी कि ये वाला न्यूट्रल पे यदि कोई पूछ दे तो टेंसाइल स्ट्रेस भी या फिर कंप्रेसिव स्ट्रेस भी क्या होगा, जीरो होगा, कुछ नहीं। ये सैगिंग हो गया। यदि हॉगिंग के लिए बात हो जाए, ये हॉगिंग होता है नीचे की तरफ मुड़ा हुआ तो क्या होता है, हॉगिंग, नेगेटिव बेंडिंग। तो हॉगिंग में इसी का उल्टा, नीचे तरफ क्या होगा, यानी बॉटम में कंप्रेसिव स्ट्रेस होगा और टॉप में क्या होगा, टेंसाइल स्ट्रेस होगा। नाम से देख रहे हैं ऊपर में खिंचाव जैसा है इसलिए टेंसाइल स्ट्रेस। और फिर से आपका वही वही वाला कहानी आएगा कि न्यूट्रल पे कितना होगा, तो फिर से वही जीरो वाला होगा। तो इसे बेसिक बातें आपको पता होना चाहिए। तो देखिए आपका यहाँ पे अब इसमें हम इस सेक्शन में बताते हैं वाई वगैरह क्या होता है। तो न्यूट्रल एक्सिस से एकदम एक्सट्रीम फाइबर तक, एक्सट्रीम सरफेस तक जो होगा डिस्टेंस, उसको वाई बोलेंगे, उसी को वाई बोलते हैं। यहाँ पे वाई का वैल्यू नीचे ऊपर बराबर ही होगा, कहीं पे वाई का वैल्यू आपका अलग अलग होगा तो वहाँ पे मैक्सिमम और मिनिमम स्ट्रेस निकलता है। न्यूमेरिकल में वो सब चीज़ें हम बताए हैं। तो वाई इसी को लेते हैं। वाई क्या है, एक डिस्टेंस है, न्यूट्रल एक्सिस से मेजर किया जाता है, कहाँ तक, एक्सट्रीम फाइबर तक यानी ऊपर तक। ये सिग्मा भी बेंडिंग स्ट्रेस है, एम बी क्या है, बेंडिंग मोमेंट है, आई क्या है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, आई क्या है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया। जैसे कि यहाँ पे यदि आप न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालते, ये मान लीजिए बी होता और इधर वाला डी होता, तो न्यूट्रल एक्सिस के पैरेलल कौन है, बी, तो उसका क्यूब नहीं होगा, तो ऑब्वियस है B D cube upon twelve होगा। कहेंगे क्यों हुआ सर, क्योंकि ये रेक्टेंगुलर सेक्शन का यही होता है। अब रटे होंगे। ई क्या है, ई है मटेरियल का अंश मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी, are जो है वो रेडियस ऑफ कर्वेचर है, क्योंकि देखिए बाबू कोई भी चीज़ें यदि ऐसा मुड़ा है, कोई भी यदि बैंड हुआ तो ऑब्वियस है ये बैंड क्या है, कहेंगे सर्कल का एक टुकड़ा दिख रहा है सर, तो ऑब्वियस है सर्कल का जब टुकड़ा दिख रहा है तो इसका एक सेंटर भी हुआ होगा, तो इसका एक रेडियस भी होगा। देखिए यहाँ बना दिए, तो न्यूट्रल से, न्यूट्रल सरफेस से जो सेंटर होता है, ये आर्क का जो सर्कल बनेगा उसका जो सेंटर होगा वहाँ से जो यानी कि radius, radius of curvature, curve का रेडियस सिंपल, तो उसको रेडियस ऑफ कर्वेचर। तो आप ऑप्शन नंबर ए को यहाँ पे टिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पे option number B, option number जो बी है वो ये प्योर बेंडिंग इक्वेशन है। तो कभी आपसे क्वेश्चन में पूछ दे प्योर, सॉरी क्या बोल दिए, pure torsion equation, pure bending नहीं, sorry pure torsion, pure torsion equation है। तो कभी आपसे पूछ देगा प्योर टॉर्सन इक्वेशन इनमें से कौन होगा, तो बी वाला ऑप्शन टिक करेंगे। वहां पे टी जो है वो आपका है, जैसे यहाँ बेंडिंग स्ट्रेस हुआ तो बेंडिंग मोमेंट की वजह से बेंडिंग स्ट्रेस हुआ, वैसे यहाँ पे टी जो है वो टॉर्क है या ट्विस्टिंग मोमेंट है, जे जो है वो आपका पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, टॉ जो है वो आपका टॉर्सनल शियर स्ट्रेस है, और आर जो है वो रेडियस ऑफ the shaft है, सी जो यहाँ पे दिख रहा है मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी है, थीटा जो दिख रहा है ये आपका है ट्विस्टिंग एंगल जो कि रेडियन में लेते हैं, और एल जो दिख रहा है वो लेंथ ऑफ the shaft है। क्योंकि ये प्योर टॉर्सन वाला है, ये यूनिट नंबर होगा सेवन का होगा, यूनिट नंबर सेवन में प्योर टॉर्सन पढ़ना है। यूनिट नंबर सिक्स में तो आपको पढ़ना है direct and bending stress, combined direct and bending stress. तो ये जो है ये प्योर टॉर्सन इक्वेशन है, जहाँ पे हम नोटेशन आपको बता दिए क्या क्या है, और प्योर टॉर्सन इक्वेशन शाफ्ट के ऊपर डील करता है, तो ये बात देख लेंगे। तो खैर जो ऑप्शन से रिलेटेड था ये इसका यहाँ पे हुआ। अब देखिए प्योर टॉर्सन और प्योर बेंडिंग कैसे याद रहेगा, थोड़ा आपको बता दे बाबू। देखिए सिग्मा, सिग्मा बाई क्या है, sigma by Y is equal to यानी सिग्मा बी बाई वाई, अभी हम लिखे भी थे, एम बी बाई क्या I is equal to क्या है ई बाई are. थोड़ा रटने का तरीका, इसी को आप रिलेट करेंगे, रिलेट कुछ आपको सिखा दे प्योर टॉर्सन कैसे। जब आपका बेंडिंग मोमेंट हुआ तो बेंडिंग स्ट्रेस आया, बेंडिंग मोमेंट हुआ तो बेंडिंग स्ट्रेस आया, देखिए एरो किए हैं। तो वैसे ही आपका अब इसमें क्या होगा, टॉर्सनल शियर स्ट्रेस आएगा क्योंकि टॉर्क होगा, और अपॉन क्या होगा आर। अब वाई क्या है, जैसे कि एक शाफ्ट होता तो शाफ्ट के लिए क्या होता, न्यूट्रल से डिस्टेंस ऊपर तक एक्सट्रीम फाइबर तक, वाई ही क्या होता है यहाँ पे आर हो जाता है रेडियस, तो आर। अब एम बी बेंडिंग मोमेंट, तो यहाँ पे क्या आएगा टॉर्क, क्योंकि टॉर्क के वजह से क्या आया टॉर्सनल शियर स्ट्रेस आया, और डिवाइडेड बाय क्या होगा मोमेंट ऑफ इनर्शिया नहीं, यहाँ पे पोलर, तो जे होगा। अब इधर अंश मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी आया, यहाँ पे मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी आएगा, अलग कुछ ये आएगा। अब थोड़ा सा यहाँ पे याद रखेंगे जी थीटा बाई एल होता है, मतलब ये लेंथ ऑफ the shaft, तो हल्का रिलेट कर सकते हैं कि। और यहाँ से एक फेमस फॉर्मूला बनता है कि सिग्मा बी बराबर जो होता है वो एम बी वाई यानी कि माई अपॉन आई, माई मतलब माई है ना, अपना माई ऐसे याद रख सकते हैं, तो माई अपॉन आई एक इक्वेशन होता है। और भी याद होगा आपको कि जेड एक सेक्शन मॉडुलस होता है जो कि जेड बराबर होता है आई बाई वाई, रिवीजन करा दें, और वाई मैक्सिमम, ये सेक्शन मॉडुलस होता है। और भी आपको एक चीज़ बता दें कि ई और आई को यदि मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ से आता है फ्लेक्सरल रिजिडिटी, तो ये सब क्वेश्चन में पूछा जा सकता है फ्लेक्सरल रिजिडिटी क्या होगा, तो ई और आई का या फ्लेक्सरल स्टीफनेस। तो ई और आई का मल्टीप्लिकेशन को फ्लेक्सरल रिजिडिटी बोलते हैं। वैसे ही प्योर टॉर्सन वाला में जी और जे का मल्टीप्लिकेशन को देख रहे हैं ना, यहाँ ई और आई का, यहाँ जी और जे का, इसको बोलते हैं टॉर्सनल रिजिडिटी, टॉर्सनल रिजिडिटी या टॉर्सनल स्टीफनेस बोला जाता है, टॉर्सनल रिजिडिटी या फिर टॉर्सनल स्टीफनेस बोला जाता है। थीटा ऑलवेज रेडियन में लिया जाता है, या फिर थीटा इस इक्वेशन से जो निकलता है ना वो रेडियन में ही निकलता है, ये बात याद रखेंगे, डिग्री में नहीं निकलता है। जो फाइंड होगा ना वैल्यू रखने के बाद, यूनिट वगैरह अच्छे से रखने के बाद, वो रेडियन में ही निकलता है, डिग्री में नहीं निकलता है। डिग्री बाद में चेंज करते हैं कैसे, तो आपको पता होगा पाई रेडियन बराबर एक सौ अस्सी डिग्री होता है। पाई रेडियन बराबर कितना होता है, एक सौ अस्सी डिग्री होता है। जेड यहाँ पे और भी एक होता है इधर वाला इक्वेशन में, प्योर दो चैप्टर एक साथ कर रहे हैं, जेड पी एक होता है पोलर सेक्शन मॉडुलस। तो पोलर सेक्शन मॉडुलस जो होगा ना वो जे अपॉन are होगा। जे अपॉन are को पोलर सेक्शन मॉडुलस यानी पी लगा दिए, पोलर सेक्शन मॉडुलस बोला जाता है। तो जो भी यहाँ पे कुछ लगा बेसिक बातें को ऑब्जेक्टिव में आ सकता है कुछ और भी, तो बता दिए। छठा नंबर ऑब्जेक्टिव होने को तो बहुत कुछ है। अब सातवां नंबर थोड़ा देखते हैं। देखिए लिखा है the point of contra flexure. देखिए एक नया टर्म आ गया, point of contra flexure is a point where, point of contra flexure क्या है, एक पॉइंट है जहां पे जहां पे क्या shear force changes sign, bending moment changes sign, shear force is maximum, bending moment is maximum. तो आपको बता दें कि पॉइंट ऑफ कॉन्ट्रा फ्लेक्सर जो है ना, पॉइंट ऑफ कॉन्ट्रा फ्लेक्सर ये आपको किस बीम में दिखेगा, तो overhanging beam, overhanging beam carrying U D L, U D L वगैरह रहेगा ना तभी ये दिखता है। और ये क्या है, तो जब आप बेंडिंग मोमेंट डायग्राम बनाएंगे, जैसे कि एक हम ओवरहैंगिंग बीम लेके थोड़ा बता दें, छोटा सा क्वेश्चन लेकर के, मान लीजिए यहाँ से यहाँ इसका लंबाई एल है, है ना, और इस पे ये किनारे में लगा हुआ है, मान लीजिए फिर से यहाँ से यहाँ लंबाई इसका एल ही है, और एक यू डी एल लगा हुआ है डब्लू इंटेंसिटी का, डब्लू मान लीजिए न्यूटन पर मीटर, तो ये एल वगैरह जो है ना ये मीटर में है मान लीजिए, ऐसा है कुछ इतना, एक यू डी एल लगा हुआ है दिख रहा है आपको। और ये पॉइंट का नाम ए है, ये पॉइंट का नाम बी है, ये पॉइंट का नाम सी। कैसा बीम है तो आप कहेंगे ओवर हैंगिंग बीम है, O H B overhanging beam है, है ना, क्योंकि बी से पोर्शन निकला हुआ है, दोनों साइड भी निकला रह सकता है, एक साइड भी। अब मान लीजिए इसके लिए बेंडिंग मोमेंट डायग्राम बनाना, हम शियर फोर्स नहीं बेंडिंग मोमेंट बात कर रहे हैं। तो ए पे तो बेंडिंग मोमेंट क्या होगा, जीरो, क्योंकि ए के उधर निकला हुआ नहीं है, यानी सिंपल सपोर्ट जैसा दिख रहा है, तो बेंडिंग मोमेंट ए पे जीरो, ऐसे भी आप याद रखेंगे। लेकिन बी पे नहीं होगा, बट याद रखेंगे क्योंकि ये सिंपली सपोर्टेड बीम नहीं है, ओवरहैंगिंग है और बी से निकला हुआ है। यदि दोनों साइड निकला रहेगा तो ए पे भी जीरो अभी नहीं होता, ये तरफ भी निकला रहता तो, लेकिन निकला हुआ नहीं है तो zero, but bending moment is not equal to zero. तो बी पे कितना होगा बेंडिंग मोमेंट, तो बी पे यदि बेंडिंग मोमेंट आपको फाइंड करना होगा कि बेंडिंग मोमेंट का वैल्यू बी, तो बी पे कितना होगा, तो आप कहेंगे सर ये सब चीज़ें आसान है। बी से सी के बीच में जो आपका यू डी एल लग रहा है उसको कन्वर्ट करना होता है, तो कन्वर्ट जब हम करेंगे, ब्लू कलर से यहाँ दिखा रहे हैं, तो एक मीटर में डब्लू न्यूटन, तो ऑब्वियस है कि एल मीटर में कितना होगा, तो आप कहेंगे एल मीटर में डब्लू इंटू एल न्यूटन होगा। बढ़िया है। कितना डिस्टेंस पे लगता है, तो आपका सेंटर पे लगता है, यानी एल बाई टू हो जाएगा। तो बी पे कितना होगा, तो बी पे आप कहेंगे डब्लू इंटू एल होगा, और साथ ही साथ कैसा मोमेंट बनाएगा, तो ये जो मोमेंट बनाएगा ये आपका क्लॉकवाइज बना देगा, और इंटू क्या होगा, एल बाई टू होगा। तो यहाँ से वैल्यू कितना आ गया, तो वैल्यू आप कहेंगे कि sir W L square by two आ रहा है, है ना, डब्ल्यू एल स्क्वायर बाई कितना आया, टू आया। और बेंडिंग मोमेंट यदि सी पे बात किया जाएगा तो सी कैसा दिख रहा है, तो आप कहेंगे सर कैंटिलीवर बीम का फ्री हैंड जैसा दिख रहा है, तो ऑलवेज जीरो, तो ये भी तरीका है, ऑलवेज जीरो, तो ये हो गया। अब देखिए इस बीम का ना अभी आपको एक तो जीरो हुआ और एक यहाँ पे ये हुआ। अब एक चीज़ और भी है, ए से बी के बीच में भी यदि हम कुछ बातें करें, इसी का हम शियर फोर्स डायग्राम का बात करते हैं। देखिए बेंडिंग मोमेंट कैलकुलेशन है, थोड़ा सा शियर फोर्स डायग्राम वाला भी यहाँ देख लेना पड़ेगा। तो शियर फोर्स यदि आपसे कहते ए पे, ए पे तो कैसे निकालते हैं, ए पे यानी कि आर ए का वैल्यू होगा, यहाँ पे रिएक्शन वगैरह का जरूरत पड़ेगा। तो चलिए यहाँ पे आर ए का वैल्यू और एक क्या होगा, आर बी होगा। तो एट फर्स्ट जो है ना आर ए आर बी आपको हम निकाल के यहाँ बता देते हैं। एक क्वेश्चन ही यहाँ कहिए ना S F D B M D का हो भी गया, कर भी देंगे। आर ए आर बी निकालते हैं। आर ए आर बी निकालने का क्या तरीका होता है, are and R B बराबर वाट। तो याद होगा आपको, समय एट इक्विलिब्रियम कंडीशन करते हैं, समेशन ऑफ वर्टिकल फोर्सेस को जीरो करते हैं, मोमेंट एक सपोर्ट के अबाउट जीरो, तो समेशन ऑफ वर्टिकल फोर्सेस को जीरो करेंगे तो क्या होगा, तो आपका जीरो बराबर ऐसे लिख सकते हैं, या फिर जीरो बराबर क्या, R A plus R B minus कितना हो जाएगा, माइनस डब्ल्यू इंटू एल ही होगा, बराबर जीरो होगा, और तो कुछ है नहीं। तो R A plus R B कितना होगा, तो R A plus R B बराबर डब्ल्यू इंटू एल होगा। अब देखिए समेशन ऑफ मोमेंट आप करेंगे किसी एक सपोर्ट के अबाउट, तो मान लीजिए सपोर्ट ए के अबाउट हम जीरो कर दिए, है ना, तो ए के अबाउट जीरो किए तो कितना होगा, आर ए और ए का डिस्टेंस जीरो होगा तो आर ए का कोई इफेक्ट नहीं होगा, आर बी का होगा तो आर बी इंटू कितना होगा, एल हो जाएगा। और ये कैसा बना रहा है, ये एंटी क्लॉकवाइज, तो मान लीजिए नेगेटिव ले लिए, और प्लस में कैसा करेंगे, क्लॉकवाइज को पॉजिटिव ले लेंगे, तो कितना हो जाएगा, डब्ल्यू इंटू एल होगा, डब्ल्यू इंटू एल, और डिस्टेंस कितना होगा, डब्ल्यू इंटू एल से ए का, तो आप कहेंगे L plus L by two होगा, और बराबर कितना हो जाएगा, जीरो, और तो कुछ है नहीं, ठीक है। तो यहाँ से देखिए कितना आया है, तो यहाँ से आप कहेंगे आर बी बराबर जो आएगा डायरेक्टली वो L plus L by two कितना होगा, तो टू एल बाई थ्री होगा, और sorry three by two L होगा, थ्री बाई, यानी कि आप ऐसे भी कर सकते हैं W L into three by two L divided by L, यही ना, एल एल कट जाएगा। तो यहाँ से कितना आएगा, तो यहाँ से आप कहेंगे कि W three by W L होगा, three by two W into L होगा, ठीक है। और ये किसका वैल्यू हुआ, ये आर बी का हुआ, तो जब आर बी का हुआ तो आर ए बराबर निकाल सकते हैं, तो आर ए बराबर यहाँ पे कितना होगा, तो आप कहेंगे आर ए बराबर यहाँ पे होगा, उसमें घटा देंगे, तो W into L minus three by two W into L, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एक इंटरेस्टिंग बात भी आ रहा है, W into L minus three by two W into L आ रहा है, आ, तो आप इसको घटाएंगे यदि, तो घटाने के बाद कितना आएगा, माइनस में आएगा, माइनस में आएगा ना, यानी माइनस डब्ल्यू इंटू क्या आएगा, एल आएगा by two, minus W into L by क्या आएगा, to, to L C M लेंगे तो टू और माइनस थ्री, तो टू माइनस थ्री क्या करेंगे, माइनस वन, तो माइनस वन बाई टू होगा, यानी कि minus W L by two. देखिए आर ए जो है ना, हम एज्यूम करके चले थे कि आर ए के ऊपर, लेकिन इसका मतलब क्या है कि आर ए आया है नेगेटिव, एक बढ़िया ही क्वेश्चन आ गया। तो आर ए नेगेटिव आने का मतलब क्या हुआ ना कि our assumed direction is wrong, यानी कि आर ए रियल में किधर लगेगा, नीचे, है ना। आर ए का वैल्यू जो होगा, आर ए किधर लगेगा, तो नीचे की तरफ लगेगा। ऊपर लिए थे, ऊपर नहीं होगा, नीचे की तरफ होगा। चलिए ठीक है, अब नीचे की तरफ होगा। तो अब एस एफ डी करेंगे, शियर फोर्स डायग्राम कैलकुलेशन। तो शियर फोर्स डायग्राम का कैलकुलेशन जब यहाँ पे करेंगे ना, तो आर ए के पास क्या होगा, यदि आप शियर फोर्स ए पे निकालेंगे तो तो नीचे की तरफ है, लेफ्ट से राइट जब हम बढ़ते हैं, साइन कन्वेंशन आपको मालूम होगा कि लेफ्ट से राइट बढ़ने में जो हम साइन कन्वेंशन लेते हैं वो लेफ्ट से राइट बढ़ने में कैसा वाला लेते हैं, तो लेफ्ट से राइट बढ़ने में ऊपर जो होता है पॉजिटिव, नीचे जो होता है नेगेटिव, तो इसको हम नेगेटिव के साथ दिखाएंगे, यानी negative W L by two होगा। शियर फोर्स आगे यदि हम बढ़ेंगे बी पे, तो बी का यदि हम लेफ्ट में बात करेंगे, बी का लेफ्ट यानी बी से पहले, तो ये ऑब्वियस है इतना ही होगा। और ऐसे ही यदि हम शियर फोर्स बातें करेंगे कहाँ पे, तो शियर फोर्स आपका बी का राइट, बी का राइट मतलब बी को क्रॉस करके, बी को क्रॉस करके तो आर बी भी यहाँ पे आएगा, तो कितना होगा minus W L by two और प्लस कितना होगा three by two W L होगा, तो बराबर कितना होगा डब्ल्यू एल बाई टू ही होगा। शियर फोर्स हम आगे बढ़ेंगे तो कहाँ पहुँच जाएंगे, मान लीजिए हम सी पॉइंट पे पहुँच गए, तो सी पॉइंट पे पहुँचेंगे तो कितना होगा डब्ल्यू एल बाई टू होगा, और फिर कितना हो जाएगा, अच्छा अच्छा यहाँ भी टू भी होगा ना, टू टू कट जाएगा ना, डब्ल्यू एल ही होगा, सॉरी। बी का राइट में कितना होगा डब्ल्यू इंटू एल ही होगा, टू जैसे एल सी एम लिए तो ऊपर में कितना होगा तीन में एक घटाए तो two W L by two two कटा डब्ल्यू एल, तो डब्ल्यू इंटू एल होगा। और सी पे क्या होगा डब्ल्यू इंटू एल और ऊपर से नीचे है ना तो नेगेटिव होगा, यानी नेगेटिव डब्ल्यू इंटू एल, कहाँ वाला यू डी एल के चलते डब्ल्यू इंटू एल बराबर कितना जीरो। तो ये एस एफ डी। अब एस एफ डी को यदि यहाँ से बनाएंगे ना तो एस एफ डी यहाँ से बन जाएगा आपका इसी के अकॉर्डिंग। एस एफ डी कैसा बनेगा, तो एस एफ डी जो यहाँ से बनेगा वो ए पे कितना है नेगेटिव, तो नेगेटिव में इसको दिखा देंगे, नीचे की तरफ दिखा देंगे, नीचे की तरफ कितना दिखाएंगे W into L by two दिखाएंगे। फिर अगला क्या है, अगला भी ये कांस्टेंट चलेगा, और कांस्टेंट जाने के बाद बी का राइट में जब हम गए तो डब्ल्यू इंटू एल क्या हो गया पॉजिटिव हुआ, तो यहाँ से आने की डब्ल्यू इंटू एल हम थोड़ा और ऊपर तक जाएंगे क्योंकि डब्ल्यू इंटू एल का value W into L by two से ये होगा। और फिर यहाँ से यहाँ कैसे इसको जोड़ेंगे, तो ऑब्वियस है यू डी एल लगा तो यू डी एल लगा तो क्या लीनियर यानी फिर जीरो हुआ है, तो ये आपका नेगेटिव और पॉजिटिव में ये एस एफ डी हो गया। अब यदि इसका बी एम डी ड्रॉ करेंगे ना तो एक पॉइंट आ रहा है जहाँ पे शियर फोर्स से कितना हो रहा है जीरो, तो शियर फोर्स से जीरो हो रहा है ना, तो यहाँ पे बेंडिंग मोमेंट पता है क्या होगा, बेंडिंग मोमेंट जो है वो मैक्सिमम होगा।
बेंडिंग मोमेंट क्या होगा, मैक्सिमम। यानी बेंडिंग मोमेंट मैक्सिमम किस पॉइंट पे हो रहा है, तो ये ए पॉइंट था और एक अगला पॉइंट क्या था, ये बी पॉइंट, यानी बी एक ऐसा पॉइंट है जिस पे बेंडिंग मोमेंट क्या हो रहा है, मैक्सिमम, बेंडिंग मोमेंट मैक्सिमम हो रहा है। बी पॉइंट एक ऐसा पॉइंट है जहाँ पे बेंडिंग मोमेंट क्या हो रहा है, मैक्सिमम, है ना, क्योंकि शियर फोर्स यहाँ पे क्या है, साइन भी चेंज कर रहा है, शियर फोर्स जीरो है। देखिए एक मिनट, ये क्वेश्चन में बेंडिंग मोमेंट डायग्राम यदि हम बनाएं तो ये क्वेश्चन में शायद साइन चेंज, अब यहाँ पे बता देते हैं आपको बेंडिंग मोमेंट डायग्राम भी। देखिए बेंडिंग मोमेंट डायग्राम यदि इसका बनाएंगे तो ए पे कितना होगा जीरो और बी पे कितना होगा W L square by two, और ए और बी के बीच में कॉन्स्टेंट है W L square by two. तो यहाँ से ये कैसे मिलेगा, इस तरह से जीरो से ए पॉइंट से क्या हम गए बी पॉइंट पे। अच्छा बी पे बेंडिंग मोमेंट जो है ना वो देखिए कैसा आता, एक्चुअली में ये नेगेटिव आता ना, ये नेगेटिव आता क्यों, क्योंकि हॉगिंग के वजह से नेगेटिव आता, हॉगिंग के वजह से। तो यानी कि नेगेटिव यहाँ पे, यहाँ पे नेगेटिव में दिखाना है, ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं था, यानी W L square by two.
W L square by two इसका वैल्यू आ रहा है बी पे, यानी बेंडिंग मोमेंट नेगेटिव, हाँ ठीक है। और फिर इसको डॉटेड लाइन से ही दिखा दीजिए, ये वाला इतना कंटिन्यू लाइन दिखाने की ज़रूरत नहीं है। एक मिनट, देखिए बी पे निकाले कितना आया, W L square by two आ गया, ठीक है। यहाँ के बाद फिर कितना आया, तो यहाँ के बाद फिर ये जीरो हुआ है, तो जीरो कैसे जोड़ेंगे यहाँ पे, तो ये आपका कर्व से जोड़ेंगे, क्योंकि ये क्या है, यहाँ पे यू डी एल लगा हुआ है, तो कर्व से होगा ये। और कर्व कैसा होगा, तो पैराबोलिक वाला कर्व होगा। तो ये इस तरीके से जो है ना इसका बेंडिंग मोमेंट डायग्राम बनेगा। देखिए एक चीज़, ये क्वेश्चन जो लिए थे जिस पर्पज़ से लिए थे, इसीलिए हम ये वो पर्पस इस क्वेश्चन में तो फुलफिल नहीं हुआ, मतलब कॉन्ट्रा फ्लेक्सर वाला बेंडिंग मोमेंट साइन अपना चेंज नहीं किया। चलिए खैर कोई बात नहीं, इस क्वेश्चन के लिए कम से कम एस एफ डी और बी एम डी शायद आप सीख गए, इसीलिए हम थोड़ा ये हो रहे थे, रुक रहे थे कि ये क्वेश्चन तो हम वो वाला नहीं लिए। चलिए हम आगे हम अब बताते हैं। अब हम इसको ये ये क्वेश्चन अब अलग क्वेश्चन लेना पड़ेगा एक्चुअली में। तो ये वाला कॉन्सेप्ट आप याद रखिएगा, पॉइंट ऑफ कॉन्ट्रा फ्लेक्सर तभी दिखेगा जब ओवरहैंगिंग बीम होगा और कैरिंग यू डी एल होगा, है ना। तो यू डी एल आपका इस किनारे से लगाने से नहीं, यदि इधर आप ए और बी के बीच में भी यू डी एल लगाते हैं ना तब ये चीज़ आ जाता। तो इसका याद रखेंगे, the point of contraflexure is a point bending moment changes हैं। जैसे कि यहाँ पे हम आपको सिखा दें, ये एस एफ डी था, ये एस एफ डी था शियर फोर्स डायग्राम। तो एस एफ डी में साइन चेंज किया है कि नहीं? आप कहेंगे हाँ सर, नेगेटिव से पॉजिटिव तरफ हुआ है, वहीं तो शियर फोर्स से जीरो हुआ एक जगह, नेगेटिव से पॉजिटिव, यानी नेगेटिव बना पॉजिटिव ही बना। और इसमें बेंडिंग मोमेंट जो बना ना सिर्फ आपका नेगेटिव में ही बन गया, मतलब नेगेटिव में साइन चेंज नहीं किया। तो इसी तरह बेंडिंग मोमेंट भी बनता है, नेगेटिव से पॉजिटिव जाएगा। तो जब नेगेटिव से पॉजिटिव जाएगा या पॉजिटिव से नेगेटिव जाएगा, यानी कि साइन जब चेंज करेगा तो एक पॉइंट होगा, bending moment diagram sign change करना चाहिए, याद रखें। पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्सर देखने के लिए बेंडिंग मोमेंट का डायग्राम में साइन चेंज होगा तो एक पॉइंट दिखेगा, तो उसी पॉइंट को हम लोग क्या बोलते हैं, पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्सर। जब बेंडिंग मोमेंट डायग्राम अपना साइन चेंज करेगा उस पॉइंट पे बेंडिंग मोमेंट का वैल्यू जीरो होगा, नहीं इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होता। तो हम एक क्वेश्चन ले करके हम समझाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन एक्चुअली में ये जो क्वेश्चन लिए ना, ये इसमें साइन चेंज नहीं किया। देखिए बेंडिंग मोमेंट डायग्राम यहाँ बनाए, ये नेगेटिव कैसे हुआ बेंडिंग मोमेंट बी पे, ये हॉगिंग के वजह से, ये हॉगिंग के वजह से यहाँ पे नेगेटिव हुआ है, ठीक है ना। क्योंकि बी पे कैसा हो रहा है, तो बी पे आपका एक क्लॉकवाइज बना रहा है, यानी किसी भी बीम का, आप सुने होंगे, किसी भी बीम का यदि राइट और लेफ्ट, राइट पोर्शन में यदि आपका क्लॉकवाइज बने, ठीक है, राइट पोर्शन में क्लॉकवाइज बने, लेफ्ट पोर्शन में आपका क्या बने, एंटी क्लॉकवाइज बने, तो इस कंडीशन में जो होता है वो क्या बनता है, तो ऑब्वियस हॉगिंग होता है, नेगेटिव होता है, नेगेटिव हो जाएगा, तो उसी की वजह से नेगेटिव आया था, यानी कि ये बी एम डी और एस एफ डी। खैर ठीक है, इसका ऑप्शन नंबर बी होगा। अरे अब आगे एस एफ डी और बी एम डी का ना क्वेश्चन करेंगे, जो आपका सब्जेक्टिव में क्वेश्चन दिया ना उसमें करेंगे। एक यहाँ क्वेश्चन हो गया, बढ़िया, थोड़ा सीख लिए होंगे, बढ़िया बात है। आगे हम क्वेश्चन को बढ़ाते हैं। The property of a material due to which it breaks, देखिए क्या लिखा है, प्रॉपर्टी बताइए मटेरियल का, मटेरियल का due to which it breaks, ये ब्रेक होता है विद लिटिल परमानेंट डिस्टॉर्शन, मतलब लिटिल मतलब बहुत कम, मतलब बहुत कम परमानेंट डिस्टॉर्शन होता है और वो ब्रेक हो जाता है, एकदम तुरंत टूट जाता है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो होगा वो ब्रिटलनेस होगा। ब्रिटलनेस का आप स्ट्रेस वर्सेस स्ट्रेन डायग्राम आप लोग देखे होंगे कि स्ट्रेस वर्सेस जब स्ट्रेन डायग्राम हम ड्रॉ करते हैं तो ब्रिटलनेस का एकदम इस तरह से बनता है, तुरंत ब्रेक हो जाता है सीधा, लिटिल डिफॉर्मेशन। इसमें रॉन्ग आंसर दिया हुआ है आपके क्वेश्चन बैंक में, प्लास्टिसिटी लिखा है, जो कि प्लास्टिसिटी नहीं ब्रिटलनेस होगा, प्लास्टिसिटी नहीं ब्रिटलनेस होगा करेक्ट आंसर। तो चलिए thank you, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। आप थोड़ा शेयर वेयर कर दीजिएगा अच्छे से, और अच्छा लगे तो कुछ कमेंट करके बताएंगे कि कहाँ पे क्या हुआ। और मिलते हैं हम आप Objective के बाद आगे आप सब्जेक्टिव वाला भी न्यूमेरिकल जो पूछा गया है S F D B M D ये सब का भी, वो सब भी करेंगे, लेकिन उसके लिए आपको सपोर्ट थोड़ा करना होगा। Thank you, thank you everyone, thank you.